Hello friends, I am Ankit Bhatt. स्वागत है आपका उत्तराखंड ऑनलाइन एजुकेशन हब में। तो गाइज, साइंस की हमने सीरीज स्टार्ट की थी जिसमें आज हम chemistry के 25 टॉप क्वेश्चन करेंगे जो कि रिलेटेड है गाइज केमिकल बॉन्डिंग से। ठीक है, जैसे कि आपको पता है उत्तराखंड में Vann daroga का एग्जाम है, इसमें 100 क्वेश्चन आपके साइंस से रहेंगे। तो उसी के लिए फिजिक्स chemistry की सीरीज स्टार्ट की है गाइज, जिसमें हम चैप्टर वाइज MCQ कर रहे हैं। ये आपको हेल्प करेंगे आपके ntpc एग्जाम में, SSC के, ukpsc के, तो जि-, जिस भी एग्जाम में साइंस आती है वो सबके लिए क्या है गाइज, ये हेल्पफुल रहेगी आपको। तो गाइज अगर वीडियो आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है गाइज, धनायन तब बनता है जब परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है, परमाणु पर बाहर से धनावेश आता है, परमाणु से प्रोटॉन बाहर निकल जाता है। तो देखिए गाइज, कभी भी क्या होगा एलिमेंट्स पे या तो क्या होगा आपके पॉजिटिव आयन होगा, ए एल प्लस थ्री आप बोलते हो, मैंने बोला था, या आप सी एल नेगेटिव। ये साइन का रीजन क्या है, कोई भी अगर एलिमेंट के ऊपर आपका पॉजिटिव साइन है तो याद रखिएगा पॉजिटिव साइन का मतलब होता है गाइज कि आपका क्या हो रहा है, उसने इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए हैं, त्याग दिए हैं, डोनेट कर दिए हैं। अगर कोई भी एलिमेंट इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो उस पर क्या आ जाता है, पॉजिटिव साइन। प्लस थ्री का मतलब है एल्यूमिनियम ने तीन इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए हैं, डोनेट। सी एल नेगेटिव, जब भी किसी एलिमेंट के ऊपर नेगेटिव साइन आता है तो नेगेटिव का मतलब होता है गाइज कि उसने इलेक्ट्रॉन क्या किए हैं, ले लिए हैं। ठीक है, इलेक्ट्रॉन को इनरिच हो चुका है, वो रिच हो चुका है इलेक्ट्रॉन से। तो सी एल में एक इलेक्ट्रॉन ले लिया तो एक इलेक्ट्रॉन की इस पे का के पास क्या हो गई गाइज, अधिकता हो गई है। तो नेगेटिव मतलब इलेक्ट्रॉन ले लेना और पॉजिटिव मतलब इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देना। तो आप धनायन कब बनता है बोल रहा है, तो देखिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, परमाणु पर बाहर से धनावेश आता है, नहीं हो सकता। परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, बिल्कुल गलत, ठीक है, क्योंकि ग्रहण करेगा तो क्या होगा, नेगेटिव। परमाणु इलेक्ट्रॉन खोता है, बिल्कुल सही। व्हेन इलेक्ट्रॉन लॉस, जब इलेक्ट्रॉन खोता है तो तभी उस पर क्या आता है गाइज, पॉजिटिव चार्ज आता है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ऋणायन तब बनता है, नेगेटिव आयन कब बनता है ये पूछ रहा है। तो मैंने आपको बताया नेगेटिव आयन तब बनेगा जबकि इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, वो ग्रहण करेगा। तो आप देख सकते हैं परमाणु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है। गाइज कौन सा आ जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, आयनों से बने हुए यौगिकों का सामान्य नाम है। अब देखिए हम केमिकल बॉन्डिंग की बात कर रहे हैं। अगर मैं केमिकल बॉन्डिंग की बात करूं गाइज तो ये क्या होती है, एक होता है आपका आयनिक बॉन्ड होता है, ठीक है, आयनिक बंध कहते हैं जिसे। तो आयनिक बॉन्ड में क्या होता है, जब एक मेटल किसी नॉन मेटल को क्या कर देता है, नॉन मेटल को इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा, ठीक हो गया, तो तब हमारा जो बॉन्ड बनता है वो कौन सा बॉन्ड बनता है, आयनिक बॉन्ड बनता है या आयनिक बंध बनता है। इसमें हमेशा क्या होगा, एक तो पॉजिटिव एलिमेंट होगा, ठीक है, पॉजिटिव आयन होगा, दूसरा नेगेटिव। जैसे मैंने आपसे क्या बोला, एन ए सी एल में कौन सी बॉन्डिंग है, अब जब आप NaCl को ब्रेक करोगे गाइज, इसे आप पानी में डालोगे, पानी में इसे डिजॉल्व करोगे तो ये किसमें टूटेगा, Na पॉजिटिव में टूटेगा और Cl नेगेटिव में। सिंपल आपको तरीका बता रहा हूँ, देखिए आप अपने एलिमेंट्स को ब्रेक कर दीजिए। अगर वो एलिमेंट, ठीक है, जो भी कंपाउंड है आपका, वो कंपाउंड अगर आपके आयनों में टूट जा रहा है तो जो बॉन्डिंग होती है वो वैद्युत संयोजन या फिर आयनिक बॉन्ड कहलाती है। ठीक है, सिंपल सा है फंडा इसका गाइज। ये सबसे क्या होता है, मजबूत बंध होगा आपका, और इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होगा, ज़्यादा होगा। ठीक है, जितने भी आयनिक बंध बनाएंगे उनकी बॉइलिंग पॉइंट क्या होगी, ज़्यादा। क्यों? क्योंकि ये एक दूसरे को क्या करते हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो क्या करेंगे, ये क्लोजली एक दूसरे को बांधे रहेंगे। तो जब क्लोजली एक दूसरे से बंधे हुए हैं तो इनको तोड़ने में ज़्यादा एनर्जी की क्या होगी, ज़रूरत होगी। तो देखिए आयनों से बने हुए यौगिक का सामान्य नाम है, तो बता दिया मैंने, आयनों से बने हुए मतलब आपका कौन सा बंध हो जाएगा गाइस, सहसंयोजक होगा नहीं। दूसरा बंध होता है, इसे भी बता देता हूँ। चलिए, कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता है आपका, इसमें शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होती है। ठीक है, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब इलेक्ट्रॉन आंशिक रूप से क्या होगा, शेयर होगा। आधा इलेक्ट्रॉन किसके पास रहेगा आपका, एक एलिमेंट के पास, आधा दूसरे के पास। जैसे सी एच फोर वाले एग्जाम्पल ले लो आप, इसमें क्या होता है, हाइड्रोजन भी क्या करता है आप, आपका कार्बन के साथ इलेक्ट्रॉन को शेयर करता है और कार्बन भी हाइड्रोजन के साथ शेयर, मतलब कोई भी इलेक्ट्रॉन कंप्लीटली देगा नहीं। जैसे मैंने NaCl में बोला, NaCl में क्या होता है गाइज, Na पॉजिटिव और Cl नेगेटिव होता है, NaCl को एक इलेक्ट्रॉन दे देता है, जिससे दोनों की क्या होते हैं, ऑक्टेट रूल पूरा फॉलो करता है। ठीक है, दोनों में अष्टक नियम के पालन से आठ इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं लास्ट कक्षा में। तो ये हो गया हमारा आंसर, क्या हो जाएगा गाइज, ऑप्शन नंबर ए, वैद्युत संयोजक। जब भी आयनों से बॉन्ड बनता है उसे हम क्या कहते हैं, वैद्युत संयोजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आयनिक बंध बनता है जब। अब कह रहा है ये जो आयनिक बॉन्ड है वो कब बनेगा। तो आयनिक बॉन्ड बनने के लिए मैंने आपको क्या बोला, जब एक मेटल किसी नॉन मेटल को इलेक्ट्रॉन का कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन दे देगा। ठीक है, कंप्लीट ट्रांसफॉर्म होगा कौन, इलेक्ट्रॉन। तो संयोग करने वाले परमाणु इलेक्ट्रॉन प्राप्त करते हैं, बिल्कुल गलत। ठीक हो गया। संयोग करने वाले परमाणु इलेक्ट्रॉन का त्याग करते हैं, नहीं, एक त्यागेगा एक वो करेगा, बट दोनों में, ठीक है, दोनों चीज़ें होंगी। एक तत्व धातु तत्व का संयोग अधातु तत्व से होता है, हाँ ये क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आपका गाइज राइट हो जाएगा, क्योंकि क्या होता है, एक मेटल होता है और दूसरा नॉन मेटल, एक इलेक्ट्रॉन को त्यागता है दूसरा ग्रहण करता है, और जो बॉन्ड बनता है वही बॉन्ड हमारा क्या कहलाता है, आयनिक बंध कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत संयोजक बंध बनता है।
धनाविष्ट आयनों के बीच मतलब जो आयनिक बॉन्ड बनता है कह रहा है गाइज, वो कैसे बनता है। तो आयनिक बॉन्ड के लिए क्या होना चाहिए, एक तो पॉजिटिव होना चाहिए और दूसरा क्या होना चाहिए, नेगेटिव। मतलब आप क्या कह सकते हो, दोनों विपरीत होने चाहिए, ठीक है, विपरीत आवेश वाले। तो देखो धनावेशित आयनों के बीच तो नहीं होगा ना, केवल ऋणावेशित के बीच भी नहीं होगा, विपरीत आविष्ट आयनों के बीच, between the inverse ion, option number C आपका क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। तो गाइज आप देख रहे होंगे पूरे मैंने थ्योरी के फॉर्म में ही एमसीक्यूज आपको करा रहा हूँ, जिससे कि आपको थ्योरी पढ़ने की ज़रूरत ना पड़े, दोनों काम आपके क्या हो जाए, एक साथ हो जाए। अगर आपको एक चैप्टर से कंप्लीट 25 या 26 एमसीक्यूज मिल रहे हैं तो chemistry के टोटल जो हम करेंगे गाइज 1000 टू 1500 हम टोटल MCQ करेंगे, ऐसे ही फिजिक्स, ऐसे ही बायो, तो आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, निम्नलिखित यौगिकों में से किसमें आयनिक बंध नहीं है, ठीक है, किसमें आयनिक बॉन्ड नहीं है हमें ये बताना है। तो पोटेशियम नाइट्रेट की बात कर रहा है गाइज। ये वीडियो वैसे भी आपके लिए इन्फॉर्मेटिव है क्योंकि मैं इसमें फॉर्मूलेज भी आपको बताऊंगा, क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन ये भी पूछ लेगा आपको। जैसे मैंने लिखा, बोलेगा पोटेशियम नाइट्रेट का फॉर्मूला बताइए, तो K N O three. Sodium chloride ये होता है guys N A C L. Calcium chloride की बात करें तो C A C L two. Methane की बात करें तो सी एच फोर। अब मैंने आपको क्या बोला, आयनिक बॉन्ड पहचानने का सबसे ईजीएस्ट वे क्या है, आप अपने कंपाउंड को ब्रेक कर दीजिए। अब आप जब इसे ब्रेक करोगे गाइज तो के पॉजिटिव और एन ओ थ्री नेगेटिव टूट जाएगा, यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव आयन आपको मिल जाएंगे जब आप इसे वाटर में डिजॉल्व करोगे, ठीक है। एन ए सी एल तो हमें सबसे पहले ही पता है ये क्या होता है, N A positive C L negative, तो ये भी क्या दिखाएगा आपका, आयनिक बंध दिखाएगा। सी ए सी एल टू की बात करें तो C A plus two N two C L negative, ये भी देखिए प्लस और नेगेटिव बना रहा है। तो ये जो ऊपर के तीन के तीन एग्जाम्पल हैं आपके, ये कौन से बंध हो बनाएंगे आपका, आयनिक बॉन्ड बनाएंगे, ठीक है। क्यों बनाएंगे मैंने बता दिया, ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल सा वे बता दिया मैंने। आप अपने कंपाउंड को ब्रेक कर दो, कंपाउंड ब्रेक होने के बाद अगर क्या हो रहा है आपका, पॉजिटिव और नेगेटिव में ब्रेक होगा तो आयनिक बॉन्ड बनेगा। अब ये जो मीथेन बच गया गाइज सी एच फोर, इसमें क्या होता है, ट्रांसफॉर्मेशन कंप्लीटली नहीं होता, ठीक है। ये सी हो गया, देखिए ये हाइड्रोजन पूरा बता देता हूँ मैं आपको, C H H H H, आप ऐसे ही बनाओगे। अब कार्बन क्या होता है छः, और इसके लास्ट में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं गाइज, फोर इलेक्ट्रॉन। मैंने बताया था पिछली वीडियो में आपको, कार्बन सिक्स हो गया तो कैसे तोड़ते हैं, दो कॉमा चार, बाहरी कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, चार इलेक्ट्रॉन होंगे। तो ये चार इलेक्ट्रॉन ही क्या करेंगे, केमिकल बॉन्डिंग में भाग लेंगे। हाइड्रोजन का तो एक ही है तो एक ही इलेक्ट्रॉन हो गया। अब देखो इसमें क्या होगा, ना तो हाइड्रोजन कार्बन को दे सकता है क्योंकि हाइड्रोजन कार्बन को दे देगा तो जीरो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, ना कार्बन हाइड्रोजन को दे सकता है चार इलेक्ट्रॉन एक साथ। तो ये क्या करते हैं, ये शेयरिंग कर लेते हैं आपस में, ठीक है, अब जब शेयरिंग की देखो तो हाइड्रोजन, इस हाइड्रोजन के दो हो गए और नोबेल गैस के लिए भी दो पाना होता है। इस हाइड्रो, सब हाइड्रोजन के पास दो दो इलेक्ट्रॉन हो गए। ऐसे ही इस कार्बन को देखो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इसके पास भी अंतिम में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए, आठ। मतलब बिना इलेक्ट्रॉन का इन्होंने क्या करे हुए, ट्रांसफॉर्मेशन किए हुए, बिना इलेक्ट्रॉन को दिए हुए या लिए हुए जब केमिकल बॉन्डिंग बनती है, जो बंध बनते हैं वो बंध आपके क्या कहलाते हैं, कोवैलेंट बॉन्ड कहलाते हैं। ठीक है, संयोजी बंध कहलाते हैं। तो इसलिए जो मीथेन है सी एच फोर है, आप देख सकते हैं कहीं भी नहीं दिया ना, तो ये क्या बना दिया इसने गाइज, कौन सा वाला बंध बनाएगा, ये कोवैलेंट बॉन्ड बनाएगा। और यही आपका आंसर हो जाएगा, क्योंकि आपसे क्या पूछा है, उस एग्जाम उस ऑप्शन को बताओ जिसमें कि आयनिक बंध नहीं है। तो सी एच फोर में नहीं है, सी एच फोर में कौन सा बंध होता है गाइज, कोवैलेंट बॉन्ड होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में किस अणु में वैद्युत संयोजक बंधन है? ठीक है, मतलब वैद्युत संयोजक बंधन इलेक्ट्रो नेगेटिव फोर्स भी की बात कर रहा है, केमिकल बॉन्डिंग की बात कर रही है। ठीक है, अब देखो आयनिक बॉन्ड कब बनता है मैंने बता दिया है। सी सी एल फोर की बात करो, N two C H four C A C L two. अब जब आप सी सी एल फोर देखोगे, अभी मैंने आपको एग्जाम्पल बताया गाइस, किसका एग्जाम्पल बताया था आपको, सी एच फोर का बताया। सेम जैसे सी एच फोर होता है वैसे ही सी सी एल फोर का भी आप बना के देख लेंगे, तो यहाँ भी कोई भी इलेक्ट्रॉन त्यागा या दिया नहीं जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया, ये किसका हो गया, कोवेलेंट बॉन्ड बनाए गए। दूसरा एन टू देखो, जब भी सेम परमाणु हो, ये नाइट्रोजन है, ये भी क्या है आपका नाइट्रोजन है। नाइट्रोजन के लास्ट कक्षा में चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यहाँ भी कितने होंगे, चार इलेक्ट्रॉन। तो ये क्या करते हैं गाइज, दोनों क्या बना लेते हैं, सहसंयोजक बंध बना लेते हैं। मतलब ये दो, ये इससे क्या ले लेगा, चार इलेक्ट्रॉन ले लेगा, दो और होंगे यहाँ, यहाँ भी दो होंगे। तो ना तो इसने इसे इलेक्ट्रॉन दिए ना ही इसने इसे इलेक्ट्रॉन दिए, बट शेयरिंग कर ली, तो शेयरिंग करने से इनके अष्टक पूर्ण हो गया, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका कोवेलेंट बॉन्ड। ऐसे ही सी एच फोर तो मैंने बता ही दिया, but C A C L two जब आप इसे ब्रेक करोगे C A plus two and C L two negative बनाएगा ना, टू सी एल नेगेटिव, तो देख लो पॉजिटिव नेगेटिव आ गया, तो इसमें क्या होगा आपका आयनिक बॉन्ड होगा। तो option number D will be your right answer. चलते हैं नेक्स्ट पे, निम्न में से किसमें वैद्युत संयोजक बंधन है? ठीक है, किसमें आपका इलेक्ट आयनिक फोर बॉन्ड है ये पूछ रहा है। ओ टू बता दिया, फिर से एक देखिए, एक और याद रख लीजिए, एन टू बोले आपसे, सी टू बोले या ओ टू बोले, जब सेम चीज़ हो ना, ठीक है, अणु जब सेम कि उनमें कौन सा बंध है ये पूछे आपसे, तो याद रखिएगा वो हमेशा कैसा बॉन्ड बनाएंगे, कोवैलेंट बॉन्ड बनाएंगे, मतलब सहसंयोजी बंध बनाएंगे। तो ओ टू तो हो गया आपका कोवैलेंट बॉन्ड। सी एच फोर की बात करें, अभी मैंने बता दिया आपको एग्जाम्पल से, ये भी क्या बनाएगा, कोवैलेंट बॉन्ड बनाएगा। C H C L three same, ये भी क्या बनाएगा guys, covalent bond. But N A B R, अब अगर आप इसे तोड़ोगे क्या बनाएगा, N A positive B R negative. ऊपर कहीं भी आप ब्रेक करो इसमें ब्रेक नहीं होगा पॉजिटिव और नेगेटिव आयनों में।
ठीक है, तो N A positive B R negative, option number D आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सहसंयोजी आबंध किसके कारण बनता है? इलेक्ट्रॉनों के पूर्ण अंतरण, इलेक्ट्रॉनों के आंशिक अंतरण, इलेक्ट्रॉनों के अंश भाजन या इलेक्ट्रॉनों के दान से। अब देखो सहसंयोजी आबंध मतलब कोवैलेंट बॉन्ड की बात चल रही है। अब मैंने आपको क्या बोला गाइज, कोवैलेंट बॉन्ड कब बनता है? जब आपकी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी। अब शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा वो भी कैसे? अंश भाजन, मतलब आधी शेयरिंग तो होगी एक एलिमेंट्स के पास और आधी शेयरिंग होगी दूसरे एलिमेंट्स के पास। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा guys, option number C will be your right answer. ठीक है, इलेक्ट्रॉनों के अंश भाजन, फ्रैक्शन ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, देखो पूर्ण अंतरण तो होगा नहीं ना, पूर्ण अंतरण से तो फिर कोवैलेंट बॉन्ड होगा नहीं, आयनिक बंध बन जाएगा। आंशिक भी नहीं होता है, इलेक्ट्रॉनों के अंश भाजन से आधा इधर आधा उधर। अगर आंशिक अंतरण होता है गाइज तो इसमें फिर क्या बन जाता है आपका, दूसरा बॉन्ड बन जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। जब एक ही तत्व के दो परमाणु परस्पर संयोग करते हैं तो उनके बीच बंधन की प्रकृति होगी। अभी मैंने बताया आपको, जब एक ही तत्व के दो परमाणु, मैंने ऑक्सीजन ले लिया या मैंने नाइट्रोजन ले लिया, ठीक है, ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में कौन सा बॉन्ड बनेगा कह रहा, नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच में। तो जब भी आपका गाइज क्या हो, सेम टाइप के क्या हो, सेम टाइप के एलिमेंट्स की बात करें, अणुओं की बात करें, तो कौन सा बंध बनेगा? पहली बात तो मैंने बता दी आपको, कोवैलेंट बॉन्ड भी बनेगा। अब गाइज कोवैलेंट बॉन्ड को भी हम दो तरीकों में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, कोवैलेंट बॉन्ड क्या होता है, एक होता है आपका पोलर और दूसरा होता है नॉन पोलर। ठीक है, पोलर को कहते हैं ध्रुवीय बंध और नॉन पोलर को क्या कहते हैं, अध्रुवी सहसंयोजक बंध। पोलर बंध, पोलर क्या होता है गाइज, जैसे हमने अभी बात की थी सी एच फोर की बात की मैंने, ठीक हो गया। जब आपके क्या होंगे, एटम्स डिफरेंट होंगे, ठीक है, सिंपल वे में बता रहा हूँ गाइज, अगर आप बुक्स पढ़ोगे ना तो बहुत लंबी लंबी थ्योरी मिल जाएगी, उसके बाद समझने में ये तो जो ईजिली जिससे आप डिटेक्ट कर सको, जिससे आप पहचान सको कि किस में कौन सा बॉन्ड है, वो सिंपल बता रहा हूँ। जब भी आपको क्या दिखे, आपके पॉजिटिव नेगेटिव आयन ना बने और दोनों एलिमेंट्स डिफरेंट हो, देखो यहाँ कार्बन है यहाँ हाइड्रोजन है, तो जो बॉन्ड बनता है वो कौन सा बनेगा आपका, पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, मतलब ध्रुवीय सहसंयोजक बंध। अब अगर बात करें नॉन पोलर की, तो नॉन पोलर में क्या होगा, पॉजिटिव नेगेटिव तो नहीं बनेगा। अगर जब O2 को तोड़ोगे तो क्या एक O पॉजिटिव और एक O नेगेटिव तो नहीं बनाएगा ना जल में, O के एक ही परमाणु है, ठीक है, एक ही अणु है। तो इसमें क्या होगा, जब आपके सेम एलिमेंट हो, कोवैलेंट बॉन्ड तो बनेगा, बट कौन सा वाला कोवैलेंट बॉन्ड बनेगा, नॉन पोलर कोवैलेंट बॉन्ड, मतलब अध्रुवीय सहसंयोजक बंध। तो आपका इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है गाइस, चलते हैं नेक्स्ट पे। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीथेन अणु में है, तो मीथेन सी एच फोर की बात कर रहा है, कह रहा है इसमें सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है। मैंने बताया था आपको ये क्या करते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड तो बना रहा है और ये पूरा यही कर रहा है ना, एक दो तीन चार, क्यों, कार्बन के छः इलेक्ट्रॉन, ठीक हो गया, परमाणु क्रमांक छः, तो दो कॉमा चार, बाहरी कक्षा में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या चार है, तो चार इलेक्ट्रॉन ऐसे होंगे जो बंध बनाने में रासायनिक क्रिया में भाग लेंगे। और ये हाइड्रोजन भी देख लो, तो क्या कहीं भी डबल बॉन्ड बन रहा, नहीं बन रहा, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एकल सहसंयोजक बंध, single covalent binding, option number C. Guys इतने इजी वे में आपको समझा रहा हूँ, अगर आपको कोई भी कमेंट हो, कोई भी डाउट होगा इस तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है, किसी से भी रिलेटेड, तो नेक्स्ट वीडियो में उससे रिलेटेड जो भी डाउट है वो आपका क्लियर कर दिया जाएगा। बात हो रही है गाइज, एथिलीन अणु की आकृति होती है एक रैखिक, चतुष्फलकीय, समतल, त्रिकोणीय, अष्टफलकीय। तो गाइज देखिए ये जो होती है ये वैसे हम लुईस स्ट्रक्चर से पढ़ते हैं, ठीक है, लुईस स्ट्रक्चर होता है, हमें उतना डीप जाना नहीं है, तो जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको सारे बता दूंगा, फाइव पाँच से लेके छः, उससे बाहर एग्जाम में आएंगे नहीं। अब देखो एथिलीन की बात करूं तो C two H two, ethylene सबने पढ़ा होगा, ठीक है, ऐसे बनता है एच, यहाँ double bond C, single bond H, ठीक है। एथाइली एथिलीन की बात चल रही है तो क्या होगा गाइज, ये हो गया हमारा सी और यहाँ पर डबल बॉन्ड सी, तो आप कितना बच जाएगा, दो तो इसके साथ बना दिया तो चार, अच्छा सी टू एच फोर होगा, ठीक हो गया, ये होता है। तो इसकी जो आकृति होती है गाइज ये होती है समतल त्रिकोणीय, ठीक है। वैसे अगर समझाऊं तो बहुत डीप चला जाएंगे, इसमें क्या होता है, यहाँ जो बनेगा ये तो आपका समतल बनता है, बट हाइड्रोजन की दो की वजह से फिर त्रिकोणीय स्ट्रक्चर चला जाता है, तो समतल त्रिकोणीय होता है, ये आप याद कर सकते हैं, ठीक है। किसकी बात चल रही है, एथिलीन की, इंपॉर्टेंट है, पूछता है। फॉर्मूला मैंने आपको बता दिया गाइज सी टू एच फोर। इससे पिछली वीडियो में मैंने पूरा बताया है आपको एन, ईन, आइन जनरल फॉर्मूला क्या होता है, कैसे फॉर्मूले को हम बनाते हैं, तो आप पिछली वीडियो में जाके वो पूरा देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो निम्न में से किस यौगिक की आकृति चतुष्फलकी मतलब टेट्राहाइड्रल होती है। तो देखिए ये चार ऑप्शन दिए हैं, चार की तो मैंने यहीं पे बता दूंगा, एक की आपको पीछे बता दी, तो ऐसे ही सारी जितनी इंपॉर्टेंट है वो सब कवर हो जाएंगी, ठीक है। अमोनिया की बात करें गाइस तो अमोनिया का फॉर्मूला आपको पता है एन एच थ्री होता है। अगर आपसे पूछे इसकी शेप क्या होती है तो ये होती है ट्राइगोनल पिरामिडल, ठीक है, ट्राइगोनल और कैसी पिरामिडल, एक तो हो गया ये, याद रखिएगा।
दूसरा, या फिर इसको बोलते हैं डिस्टॉर्टेड टेट्राहाइड्रल, डिस्टॉर्टेड टेट्राहाइड्रल, ठीक है। अगर आपसे पूछे डिस्टॉर्टेड टेट्राहाइड्रल किसकी है तो आप अमोनिया जा सकते हैं। दूसरी बात करो अगर कार्बन टेट्राक्लोराइड की, तो ये क्या होता है, सी सी एल फोर की बात चल रही है, ठीक है। और सी सी एल फोर की ही जो आकृति होती है गाइज, ये हमारी टेट्राहाइड्रल होती है। टेट्राहाइड्रल मतलब कौन सी हो गई हमारी, चतुष्फलकी, यही हो गया, ठीक है। चतुष्फलकी आप नाम से भी, अगर आपको फॉर्मूला याद होगा ना तो आप वैसे भी कर लोगे। देखो क्लोरीन के कितने अणु हैं, चार है ना, तो कार्बन के ऐसे ही तो चार कोनों से ही तो ऐसे ही तो जुड़ेंगे ना, तो चतुष्फलकी ऐसे भी आप याद कर सकते हो। ऐसे ही अगर जल की बात करूं, हाइड्रोजन की, तो इसकी आकृति गाइज बेंट होती है। एसिटिलीन की बात करूं तो एसिटिलीन का फॉर्मूला जो होता है वो होता है सी टू एच टू, ठीक है। जैसे एथाइलिन का सी टू एच फोर था, एसिटिलीन का क्या होता है सी टू एच टू इसका फॉर्मूला, और इसकी जो आकृति होती है वो क्या होती है, लीनियर होती है। तो गाइज ये हो गया, ठीक है, इतना सारा आप याद कर लीजिए। चलते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहसंयोजक यौगिकों के द्रवणांक तथा क्वथनांक भिन्न होते हैं क्योंकि जो कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं गाइज उन एलिमेंट की बात हो रही है, वो कैसे होते हैं, कह रहा है उनका बॉइलिंग पॉइंट और आपका क्या मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो लो होता है कंपैरिजन टू किसके, हमारे आयनिक बॉन्ड के, क्योंकि उनका बॉइलिंग पॉइंट भी हाई होता है और मेल्टिंग पॉइंट भी हाई होता है। ऐसा होता क्यों है, क्योंकि देखो जब हम आयनिक बॉन्ड की बात करें तो आयनिक बॉन्ड में क्लोजली बाइंड होंगे ना, एक पॉजिटिव है और दूसरा नेगेटिव है, विपरीत आवेश हैं, एक दूसरे को जकड़ के पकड़े रहेंगे, टाइटली बॉन्ड होंगे। बट यहाँ पर तो इलेक्ट्रॉन क्या है, पार्शियली क्या है, कवर्ड है, आधे इलेक्ट्रॉन की शक्ति एक के पास है, आधे इलेक्ट्रॉन की दूसरे के पास, तो उनको हटाना ईजी है ना। तो यही रीजन है कि इनमें अंतराण्विक बल, ठीक है, इंटरनल फोर्स जो होता है, इंट्रामोलिकुलर फोर्स, वो वीक होता है, इसकी वजह से इनका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोडियम क्लोराइड में होता है, एन ए सी एल की बात चल रही है, तो आप मुझे बताने की ज़रूरत है नहीं, I think N A positive C L negative, simple है, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव, तो आपका कौन सा बंध बन जाएगा, वैद्युत संयोजक बंध, इलेक्ट्रोनेगेटिव बॉन्ड या फिर आयनिक बॉन्ड भी आप कह सकते हैं, ऑप्शन नंबर सी। जब एक रासायनिक बंध बनता है तब क्या होता है, तो जब केमिकल बॉन्ड बनता है गाइज तब क्या होगा ये पूछ रहा है, ठीक है। ऊर्जा हमेशा अवशोषित होती है, energy is always absorbed, energy is always released. ऊर्जा जितनी अवशोषित होती है उससे अधिक निर्मुक्त होती है, ऊर्जा न तो अवशोषित होती है और न ही निर्मुक्त होती है। तो याद रखिएगा, कभी भी अगर कम केमिकल बॉन्डिंग हो रही है, रासायनिक बंध बन रहा है, तो energy will always be released, ठीक हो गया। एनर्जी हमेशा क्या होती है, रिलीज होती है केमिकल बॉन्डिंग में। आप मोमबत्ती का जलना बोल सकते हैं, एनर्जी रिलीज होगी। अब इसके बाद जहाँ पे भौतिक परिवर्तन होगा गाइज, ठीक है, भौतिक परिवर्तन आप बोल सकते हो, जैसे मैंने बोला बर्फ़ का पानी में बनना, ठीक है, बर्फ़ क्या हो रही है, पानी में बन रही है, पानी बन रही है, वाटर में जा रही है, तो एनर्जी रिलीज होगी या एब्जॉर्ब होगी। तो क्या होगा, ये बर्फ़ थी मेरी, अब बर्फ़ का क्या होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस पर बर्फ़ है, सराउंड होगा, सराउंड से ये एनर्जी को लेगी ना, ये तापमान को क्या करेगी, अपने पास लेगी, और उस एनर्जी को लेगी तो तभी तो ये बर्फ़ से क्या बनेगा, पानी में चला जाएगा। तो ये जो होगा ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर ऊर्जा अवशोषित होगी, एब्जॉर्ब होगी, ठीक है। तो याद रखिएगा जब भी केमिकल बॉन्ड की बात होगी तो केमिकल बॉन्ड में ऊर्जा हमेशा निर्मुक्त होती है, energy is always released. Next question है, कार्बन टेट्राक्लोराइड अणु की आकृति है। तो देख लीजिए carbon tetrachloride C C L four, four की बात चल रही है तो चतुष्फलकी हो जाएगी और टेट्राहाइड्रल, ऑप्शन नंबर सी आपका क्या हो जाएगा गाइस, राइट हो जाएगा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। निम्न में से किस यौगिक में हाइड्रोजन आबंध नहीं है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है। हाइड्रोजन बॉन्डिंग क्या होती है, देखिए C H four H two O N H three C H three C double O H. अब एक चीज़ मैं बता रहा हूँ, ठीक है, वो आप अपने नोट्स में भी लिख सकते हैं। जब भी हाइड्रोजन बॉन्ड की बात आएगी तो एक जो एलिमेंट होगा दूसरा वाला हाइड्रोजन तो होगा ही होगा, साथ में जो दूसरा होगा वो या तो ऑक्सीजन होगा या नाइट्रोजन होगा या फ्लोरीन होगा, ठीक है, फ्लोरीन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन या फिर इनके कंपाउंड यौगिक, या फिर इनके कंपाउंड यौगिक। अगर ये जनरली हैं तो वहाँ पे चांसेज है कि जनरली बोल रहा हूँ, ठीक है, हमेशा की बात नहीं कर रहा हूँ, बट आपके एग्जाम में इनसे ही देखने को मिल जाएगा। जनरली जो आपकी बॉन्डिंग होगी गाइज वो कौन सा वाला बंध बनेगा, हाइड्रोजन बॉन्ड बनेगा। इतना बता दिया। अब हम अपने आते हैं ऑप्शन में। वैसे तो अगर पिछले में आपने अच्छे से पढ़ा होगा तो देखो सी एच फोर पढ़ चुके हैं हम, सी एच फोर कौन सा वाला बॉन्ड बनाता है गाइज, कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, सहसंयोजी बंध बनाता है, ठीक है। क्यों बनाता है मैंने बता दिया। एच टू ओ, इसमें तो ऑलरेडी वाटर ही है तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो होगी ही। दूसरा मैंने आपको बता दिया है, देखिए oxygen, nitrogen, fluorine, oxygen present है ना इसमें, तो कौन सा बॉन्ड होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। एन एच थ्री, देखो हाइड्रोजन भी है और नाइट्रोजन भी है, तो यहाँ भी देख सकते हो नाइट्रोजन, तो इसमें भी कौन सा बॉन्ड होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। अब देखो नीचे C H three C double O H है, हाइड्रोजन तो है ही, साथ में यहाँ पर देखो C double O H, O H negative भी है ना, ऑक्सीजन का ही तो कंपाउंड है ये, ठीक है, तो इसलिए इसमें भी कौन सा बॉन्ड होगा आपका, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। तो दूसरा, तीसरा, चौथा, इन तीनों में हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, बट सी एच फोर में हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा। इसमें कौन सा बॉन्ड होगा आपका, कोवेलेंट बॉन्ड होगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा गाइज, राइट, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइज, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे लिख सकते हैं, कहीं आपको मिलेगी नहीं ये चीज़, ठीक है। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और फ्लोरीन, ये तीनों या फिर इनके कंपाउंड हैं, तो जनरली जो आपका बॉन्डिंग होगी वो कैसी होगी, हाइड्रोजन बॉन्ड उसमें उपस्थित होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस यौगिक में हाइड्रोजन आबंध विद्यमान है, किसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है? अब देखो अभी मैंने बताया था ओ एन एफ, वो आपके हर क्वेश्चन पे एप्लीकेबल हो जाएगी। हाइड्रोजन फ्लोराइड एच एफ आ गया ना, देखो फ्लोरीन आ गया तो आंख बंद करके बोल दो कौन सी बॉन्डिंग होगी, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी। एच सी एल इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होगी, क्यों? H positive C L negative, ठीक हो गया। कौन सी बॉन्डिंग में चला जाएगा ये, आयनिक बंध बना देगा। एच बी आर देख लो इसमें भी हमारी नहीं होगी, एच आई नहीं होगी, ठीक हो गया। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, हाइड्रोजन बॉन्ड किस में है, केवल ऑप्शन नंबर ए में है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। रैखिक संरचना वाला अणु है C O two, N O two, S O two या फिर एस आई ओ टू, ठीक है। रैखिक संरचना वाला क्या होता है, फिर से लुईस स्ट्रक्चर है। देखिए आंसर तो है हमारा सी ओ टू। अब ये होता क्या है गाइस, देखो मैं बताता हूँ। सी होता है आपका यहाँ पर ऑक्सीजन बनाएगा, यहाँ पर ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए तो ये बना लेगा। ऐसे ही ऑक्सीजन को दो, आप देख सकते हो इसके भी आठ इलेक्ट्रॉन, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, छः ही होते हैं ना ऑक्सीजन के बाहर, आठ होता है क्योंकि, तो दो अंदर वाले कक्षा में, आठ बाहर वाले में, दो ये यहाँ से ले लेगा। ऐसे ही इधर की बात करें तो देखो जो स्ट्रक्चर बनता है वो कैसा बनता है, लीनियर बनता है पूरा का पूरा, ठीक है, रैखिक संरचना बनती है। तो ऑप्शन नंबर ए। बाकी एन ओ टू की बात करोगे तो यूँ मुड़ी हुई स्ट्रक्चर में आ जाएगा, S O two S I O two ऐसे ही। तो option number A C O two की जो संरचना होती है वो रैखिक संरचना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइड्रोजन क्लोराइड एक गैस है परंतु हाइड्रोजन फ्लोराइड एक निम्न क्वथनांक वाला द्रव है, क्योंकि एक बात चल रही है आपकी एच सी एल की और एक बात चल रही है एच एफ की, दोनों में डिफरेंस क्या है, ये भी आपकी केमिकल बॉन्डिंग है, ये भी आपकी केमिकल बॉन्डिंग है। बट मैंने आपको बताया था ओ एन एफ अगर ये मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट हैं तो आपके चांसेज हैं, ठीक है, चांसेज क्या हैं, होगा ही होगा, वहाँ पर क्या होगा, हाइड्रोजन बॉन्ड होगा। तो यहाँ पर तो आपका हाइड्रोजन बॉन्ड होगा, ठीक है, सॉरी, और यहाँ पर एच सी एल में आपका हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं होगा। तो यही रीजन है कि हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण अणु क्या हो जाएंगे, थोड़ा पास आ जाएंगे, और पास आ जाने से एच सी एल जो होती है आपकी वो गैस होती है, क्योंकि गैस में मॉलिक्यूल क्या होते हैं, दूर दूर होते हैं, और जब उसको पास लाओगे इन मॉलिक्यूल को तो गैस क्या होती है, द्रव में बदल जाती है ना। तो यहाँ पर एच एफ की बात करोगे तो एच एफ में क्या होगा, इस तरीके से आ जाएगा, पास पास आ जाएंगे, तो एच एफ क्या होता है, द्रव होता है। ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा गाइज आपका, C will be your right answer. Hydrogen आबंध के कारण अणु संगुणित हो जाते हैं। तो गाइज ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए thanks, bye, have a good day.